नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 नवंबर 2022 के डेली News Analysis और Science & Tech Analysis में आपका स्वागत है। डेली न्यूज़ में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जैसे कि अब यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छा फिगर दिखाया गया है, नीचे पाकिस्तान की इकोनॉमी नजर आ रही है और ऊपर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का जो कर्जा है पाकिस्तान के ऊपर वो बढ़ता ही जा रहा है। रह रह के पाकिस्तान उधार लेता ही जा रहा है। अभी रिसेंटली सुनने में आया है कि चार बिलियन डॉलर सऊदी अरेबिया से उधार लिया है, नौ बिलियन डॉलर चाइना से उधार लिया है, और इस उधार के अलावा 20 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर आएगी इन दोनों कंट्रीज की तरफ से। और वो जो इन्वेस्टमेंट है वो फ्री में नहीं कर रहा है चाइना और सऊदी अरेबिया, उसके लिए ऑब्वियस सी बात है पैसे पाकिस्तान की इकोनॉमी से ही वसूल करे जाएंगे। तो ये अपने आप में कर्जे में डूबती हुई नजर आ रही है पाकिस्तान की इकोनॉमी, इसको देखेंगे। फिर भाई केरला के अंदर मनरेगा से रिलेटेड नंबर ऑफ वर्क्स को लेके जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी, total number of work पर ग्राम पंचायत, उस रिस्ट्रिक्शन को केंद्र की सरकार ने केरला में हटा दिया। ये क्या न्यूज़ है, इसको देखेंगे। क्वाड के नेवी चीफ मालाबार एक्सरसाइज से पहले मिले हैं, इसको यहाँ पे देखने वाले हैं। सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस में आपको पहले पढ़ा चुका हूं। सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है सरकार को कि सच में अगर आप कुछ सील्ड कवर में देना चाहते हैं, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो ओवरऑल नेशनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से पब्लिक इंटरेस्ट में रिलीज नहीं की जा सकती, पेटिशनर्स को प्रोवाइड नहीं की जा सकती, तो उस केस में सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को रिडैक्ट कर दो, हटा दो और बाकी इंफॉर्मेशन पेटिशनर्स को दिखा दो। तो ये क्या न्यूज़ है, इसको देखेंगे। हर साल सांप के काटने की वजह से इंडिया में चौंसठ हजार लोग मरते हैं। ग्लोबल फिगर क्या है, इन सब चीजों की बात करेंगे। ग्लोबल साउथ का फिगर क्या है, इसकी बात करेंगे। फिर एक तिहाई वर्ल्ड हेरिटेज ग्लेशियर्स थ्रेट के अंदर है यूनेस्को की स्टडी के हिसाब से। पर बचे दो तिहाई को बचाने के लिए अगर हम टेम्परेचर को डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड तक लिमिट कर दें तो हम कुछ कर सकते हैं, लेकिन डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर लिमिट हो जाएगा, इसके चांसेस बहुत कम है। तो डिटेल में देखेंगे इसको। First of all thank you very much दोस्तों, कल, अ, आप बहुत सारे लोगों ने हैप्पी बर्थडे विशेस किए, थैंक यू सो मच। बहुत सारे लोगों के जवाब दे दिए, बहुत सारे लोगों के जवाब नहीं दे पाए, बहुत ज़्यादा मतलब कह लीजिए कई हंड्रेड्स और थाउजेंड्स में कह लूँगा नंबर्स में यहाँ पे मैसेजेस आए। So thank you for your wishes friends, okay, that really made my day. चलिए वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। Left out in the cold. Left out in the cold मतलब बीइंग इग्नोर्ड, मतलब ओवरऑल आपने किसी को छोड़ दिया, ध्यान ही नहीं दिया। जैसे कि इसमें सेंटेंस क्या, after the baby came the young husband felt left out in the cold, मतलब हस्बैंड वाइफ थे, बच्चा आया तो माँ का ध्यान बच्चे की तरफ चला गया, तो हस्बैंड को लग रहा है कि माँ अब उस पर ध्यान नहीं दे रही। तो दिस इज बेसिकली मतलब आप किसी को इग्नोर कर दो, किसी एक पर्टिकुलर हैपनिंग के चलते किसी दूसरे को इग्नोर कर दिया तो उसको लग रहा है कि यार मेरे को तो इग्नोर किया जा रहा है, तो ज़्यादा इग्नोर मतलब left out in the cold. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, लेक्चर की नोटिफिकेशन और PDF वहां मिल जाएगी। पहली news, centre lifts restriction for Kerala on MNREGA, GS paper 2 3 government policies and international employment में न्यूज आपको काम की आएगी। देखिए हुआ ये था, असल में मैं आपको बता दूं, इस साल जुलाई में केंद्र की सरकार ने सारी राज्य की सरकारों को एक अल्टीमेटम इशू किया और यह बोला गया कि प्रति ग्राम पंचायत एक समय पे 20 से ज्यादा मनरेगा के काम नहीं चलेंगे।
हालाँकि इन 20 मनरेगा के कामों में वो काम इंक्लूड नहीं किए जाएँगे, वो प्रोजेक्ट्स इंक्लूड नहीं किए जाएँगे जो कि स्कीम प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर चलाए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंदर अभी के लिए मनरेगा रूरल इलाकों में ही चलता है, अर्बन में नहीं चलता है। तो फिर से सुनिए, जुलाई 2022 में केंद्र की सरकार ने सारी राज्य की सरकारों को निर्देश जारी किया कि प्रति ग्राम पंचायत 20 से ज्यादा ग्राम एक वो ये मनरेगा के काम पैरेलली नहीं चलेंगे, लेकिन इन 20 में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण वाले वर्क्स को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अब इस बात को लेकर लगातार केरला केंद्र की सरकार से गुहार लगा रहा था कि ये जो बीस, 20 वर्क आपने पर ग्राम पंचायत किए हैं ये बहुत ज्यादा कम है, इसको बढ़ाइए, या तो फिर आप एक काम करिए कि प्रति ग्राम पंचायत वार्ड कर दीजिए 20, क्योंकि पूरी की पूरी ग्राम पंचायत के लिए केवल 20 मनरेगा वर्क्स एक टाइम पे ये बहुत कम है। क्योंकि केरला की सरकार के हिसाब से, केरला के जो minister for local self government है एम बी राजेश साहब, इन्होंने चिट्ठी लिखी यूनियन रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर को 31 अक्टूबर को, और उन्होंने ये बोला कि भाई देखिए हमारे यहाँ पे कुछ ग्राम पंचायत के इलाके बहुत बड़े-बड़े हैं और इतने बड़े-बड़े ग्राम पंचायत के इलाकों में एक समय पे केवल 20 मनरेगा के काम चलाना ये ठीक नहीं होगा, तो इसलिए हमारे लिए ये लिमिट हटा दीजिए और अगर आपको 20 वर्क्स की लिमिट रखनी है तो प्रति पंचायत वार्ड रखिए, ना कि प्रति पूरी की पूरी ग्राम पंचायत। उसके बाद ये अगर आप केरला की बात करो तो केरला की सरकार का ये बोलना है कि हमने सोशल ऑडिट कंडक्ट करवाया और उसके 19 करोड़ रुपए लगे, इसमें से केंद्र की सरकार ने हमें केवल दो दशमलव उनहत्तर, two point six nine crore दिए, बाकी खर्चा राज्य की सरकार को करना पड़ा। तो यह गलत है। ग्राउंड लेवल पे मनरेगा से रिलेटेड और सोशल वर्क से रिलेटेड जो भी सोशल ऑडिट हो रहा है उसका पैसा केंद्र की सरकार खर्चा उठाती है, वो पैसा हमारे पास नहीं आ रहा है। उसके बाद नंबर ऑफ पर्सन डेज, देखिए क्या है, पिछले दो सालों में 20-21 की बात कर लो, 21-22 की बात कर लो, तो उसमें हर साल 10 करोड़ पर्सन डेज चलाए गए हैं मनरेगा के। मतलब एक आदमी को एक दिन को एक पर्सन डे काउंट करो तो केरला के अंदर 10 करोड़ पर्सन डेज जनरेट हुए हैं मनरेगा के एक साल में, पिछले दो सालों में। इस साल केंद्र की सरकार ने जो फंड एलोकेट किए वो केवल 6 करोड़ पर्सन डेज के एलोकेट किए। और पिछले 7 महीनों में केरला का ये बोलना है कि 80% हम यूटिलाइज कर सकते हैं, मतलब 6 करोड़ का 80% मतलब लगभग 4 करोड़ 80 लाख, कह लीजिए लमसम 5 crore person days already Kerala utilise कर चुका है। तो केरला का यह कहना है कि पिछले 2 सालों की तरह कम से कम 10 करोड़ पर्सन डेज का तो अलॉटमेंट करिए आप मनरेगा के अंदर, लेकिन केंद्र की सरकार ने केवल 6 करोड़ पर्सन डेज का अलॉटमेंट किया है। तो इस बात को लेकर भी केरला की सरकार केंद्र की सरकार से लड़ती नजर आ रही है। अब ये तो हो गए पॉलिटिकल मुद्दे। मनरेगा स्कीम के बारे में बात करते हैं तो MNREGA is one of the largest work guarantee scheme in the world. 2005 में इसको मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था। इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ये है कि भैया हर साल में किसी एक पर्टिकुलर हाउस होल्ड के एडल्ट मेंबर को 100 दिन का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट मिले, ठीक है ना, अनस्किल्ड मैनुअल वर्क में। क्योंकि जो स्किल्ड लोग हैं वो अपना काम ढूंढ लेते हैं। जैसे कोई कारपेंटर है, ठीक है ना, या फिर ओवरऑल ये दीवार बनाने वाले लोग हैं ना, मोरंग वोरंग बना के क्या नाम से आपकी दीवार खड़ी करना, तो इस टाइप के जो काम होते हैं आप कह लो कि ये थोड़े स्किल्ड टाइप के काम है। अभी कारपेंटर को मनरेगा में काम ढूँढने की जरूरत नहीं है, उसको काम कहीं ना कहीं घर में मिल जाएगा, प्लम्बर को ऐसे काम मिल जाएगा। लेकिन जो बिल्कुल ही अनस्किल्ड वर्क है, जैसे ईंटा उठा के भट्टी में डालना है, इस टाइप का जो काम है, मिट्टी के लिए गड्ढा खोदना है, तो ये अनस्किल्ड मैनुअल वर्क में आते हैं। तो इस प्रकार का काम दिया जाता है मनरेगा के अंदर। एज ऑफ 2022-23 मनरेगा के अंदर 15.4 करोड़ एक्टिव वर्कर्स हैं। और लीगल राइट टू वर्क का जो सिद्धांत है ना हमारे भारतीय संविधान में, वो कहीं ना कहीं मनरेगा उसको पूरा कर रहा है। समझ गए भाई? तो जो क्रॉनिक पॉवर्टी थी उसको एक राइट बेस्ड फ्रेमवर्क के थ्रू सॉर्ट आउट किया जा रहा है। मतलब मनरेगा के अंदर ये बोला गया है कि किसी भी इंडिविजुअल को अगर काम चाहिए तो वो सरकार के पास जाके बोलेगा हमें काम चाहिए, और उसके बोलने के 15 दिन के अंदर लीगली मनरेगा के अंदर उसे काम मिलना चाहिए। अगर नहीं मिला तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देना पड़ेगा। तो बेसिकली डिमांड ड्रिवन स्कीम है मनरेगा। एक और अच्छी बात है कि मनरेगा के अंदर एक तिहाई बेनिफिशरीज वुमेन है, और जो भी पैसा देना है स्टैट्यूटरी मिनिमम वेजेस है, वो मिनिमम वेज एक्ट 1948 के हिसाब से होगी। हालाँकि हम पहले भी कई बार एडिटोरियल में और करंट अफेयर्स में इस बारे में बातचीत कर चुके हैं कि मनरेगा की वेजेस काफी मिलती, कम मिलती। जैसे फॉर एग्जाम्पल जे के अंदर दो सौ रुपए के अंदर दिन की दिहाड़ी है मनरेगा की, और जबकि अगर कोई प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर सीजन के समय पे हायर करे तो 600 से 700 रुपए प्रतिदिन के भी दे सकता है। तो इससे आप समझ सकते हो कि मनरेगा के सारे provisions on ground proper essence के साथ फॉलो नहीं हो रहे हैं, और वो इसलिए भी नहीं हो सकते क्योंकि सरकार के लिए ऑलमोस्ट आप कह लो फाइनेंशियली इनफीजिबल हो जाता है। इस समय पे फिस्कल डेफिसिट हद पार कर रही है और एक लिमिट से ज्यादा सोशल स्पेंडिंग होगी मनरेगा जैसे प्रोग्राम्स के अंदर, तो कहीं ना कहीं सरकार के लिए अनसस्टेनेबल हो जाएगा इतना खर्चा कर पाना। हालाँकि एक डिमांड यहाँ पे और हो रही कि डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग होनी चाहिए। बेसिकली मनरेगा का कोऑर्डिनेशन इस समय पे कैसे हो रहा है? सेंट्रलाइज तरीके से हो रहा है। केंद्र की सरकार ऊपर से पैसों का अलॉटमेंट कर रही है, जबकि यहाँ पे अब डिमांड ये की जा रही है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस ग्राम सभा के हाथ में पावर दे दो, तो ये ग्राम सभा ग्राउंड लेवल पे सारा काम करेंगी। मतलब कि कहाँ पे कौन सा प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट कराना है, कौन सा वर्क शुरू करवाना है, कौन सा कंप्लीट हो गया, किसकी सबसे ज्यादा जरूरत है, इन सब चीजों के बारे में जानकारी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस मतलब ग्राम सभा को ज्यादा है। तो ओवरऑल इनके पैसे आप ग्राम सभा को दे दो, ग्राम सभा अपने हिसाब से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंटेशन करेगा।
ओके, तो ये यहाँ पे ओवरऑल एक राय है। एक राय और है कि रिवॉल्विंग फंड प्रोवाइड किया जाए। कई बार क्या होता है कि मनरेगा के अंदर एक वर्कर काम कर लेता है, उसकी पेमेंट कई महीनों तक उसको नहीं मिलती है। तो ऐसे केसेस में रिवॉल्विंग फंड प्रोवाइड कर देना चाहिए ग्राम सभा को, ताकि ओवरऑल अगर केंद्र की सरकार की तरफ से पैसों का डिले हो रहा है तो उस रिवॉल्विंग फंड से पैसा निकाल के लोगों की पेमेंट कर दी जाए। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। Next GS paper two defence international relations, navy chiefs of Quad in Japan ahead of Malabar exercise. तो भैया इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएस के नेवी चीफ्स पहुँचे हैं कहाँ पे? क्वाड की मीट के लिए जापान में 5 नवंबर 2022 को। इन्होंने व्यूज को एक्सचेंज किया कि कैसे इंटरऑपरेबिलिटी को एनहेंस किया जाए आगे आने वाली मालाबार मल्टीलैटरल नेवल एक्सरसाइजेज में। और इस समय पे स्पेसिफिकली एक और इवेंट के साथ इस पूरे की पूरी चीजों को देखा जा रहा है, Chinese research vessel Yuan Wang 6, ये इंडियन ओशन में घुसा वाया सुंडा स्ट्रेट। ठीक है, सुंडा स्ट्रेट के अगल बगल में कौन कौन सी कंट्रीज है नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। तो बेसिकली युआंग वांग 6 ये रिसर्च वेसल एक ऐसे समय पे इंडियन ओशन में घुस रहा है जिस समय पे एक तो ये क्वाड की नेवल एक्सरसाइज मालाबार एक्सरसाइज हो रही है, दूसरा इंडिया अपने मिसाइल टेस्ट को कर रहा है। ये दोनों चीजों के बारे में अभी हम बात करेंगे। ये जो पर्टिकुलर क्वाड की मीटिंग हुई है, क्वाड के नेवी चीफ्स की मीटिंग हुई है आपकी जापान के अंदर, इसके जस्ट आगे आने वाले कुछ हफ्तों में नेवल वॉर गेम्स होने जाने हैं, मालाबार एक्सरसाइज होने वाली। मालाबार एक्सरसाइज शुरू हुई थी 1992 में इंडिया और यूएस के बीच में। अगर हम मालाबार एक्सरसाइज की टाइमलाइन देखें तो फर्स्ट टाइम 1992 में as a multilateral war gaming naval exercise को शुरू किया गया। उसके बाद इसके एडिशंस हुए 1995 में, 1996 में। उसके बाद के लिए इसको कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया क्योंकि 2002 में देखिए इंडिया ने नेवल ये अपने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे। 2002 में एक्सरसाइज फिर से शुरू हुई, 1996 से लेकर 2002 तक की एक्सरसाइज नहीं हुई, रीजन बीइंग कि इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लग गए थे न्यूक्लियर टेस्ट के चलते। 2002 में फिर से मालाबार एक्सरसाइजेस शुरू हुई। जापान और ऑस्ट्रेलिया ने मालाबार एक्सरसाइज में 2007 में पार्टिसिपेट किया। 2014 से लेकर अब तक इंडिया, यूएस, जापान हर साल मालाबार एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। 2020 में पहली बार ऐसा हुआ कि ऑस्ट्रेलिया ने भी मालाबार एक्सरसाइज को ज्वाइन कर लिया और इस बात को लेके चाइना नाराज हो गया कि एक प्रकार की ग्रुपिंग बनाई जा रही है उनके अगेंस्ट। ठीक है भाई, अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ये जो चाइनीज रिसर्च वेसल है युआंग वांग 6, इसका मूवमेंट इसलिए इंपॉर्टेंस रखता है क्योंकि कुछ दिन पहले इंडिया श्रीलंका के बीच में एक मेजर डिप्लोमेटिक शोडाउन हुआ था, जब हम्बनटोटा पोर्ट श्रीलंका पे उनका एक रिसर्च वेसल डॉक किया था। मैंने डिटेल में उस समय पे आपको बताया भी था।
और अभी रिसेंटली अगर आप देखो तो इंडिया ने प्लान किया है लॉन्ग रेंज मिसाइल टेस्ट। अगले हफ्ते एक लॉन्ग रेंज मिसाइल टेस्ट किया जाएगा इंडिया के द्वारा। इसके लिए इंडिया एक नोटेम भी इशू कर चुका है, नोटिस टू एयरमैन। जिस पर्टिकुलर जोन में इंडिया द्वारा मिसाइल टेस्ट किया जा रहा है वहां पे इंडिया ने एक नो फ्लाई जोन डिक्लेयर किया है। बे ऑफ बंगाल में 10 से 11 नवंबर के बीच में 2200 किलोमीटर के इलाके में इंडिया ने नो फ्लाई जोन डिक्लेयर कर रखा है। इस समय पर अगर कोई भी एयरक्राफ्ट वहां से उड़ा तो भाई प्रॉब्लम हो सकती है। ये जो पर्टिकुलर टेस्ट कर रहा है मिसाइल का, यह है Agni series of intermediate range ballistic missile. तो चाइना ने जो अपना रिसर्च वेसल डिप्लॉय किया, मोस्ट प्रॉब्ली इंडिया के इस मिसाइल टेस्ट को प्रॉपर तरीके से ट्रैक करेगा चाइना, इंडिया की मिसाइल की कैपेबिलिटी को एसेस करेगा। एक प्रकार का स्पाइंग शिप है ये युआंग जांग सिक्स, युआंग वांग सिक्स, ठीक है ना। तो ओवरऑल एक तो क्वाड की मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है, मालाबार एक्सरसाइज, इस बात को लेके कि चाइना का रिसर्च वेसल डिप्लॉय हो गया, ऊपर से हम अग्नि मिसाइल की टेस्टिंग कर रहे हैं, इस बात को लेके डिप्लॉय हो रखा है। तो मतलब चाइना एक मेजर स्केल पे स्नूपिंग कर रहा है, ऐसा उसके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है। अब जो हमारे C N S chief of naval staff है एडमिरल एच हरि कुमार, ये भैया जापान में है for a visit from November 5 to November 9। तो यहाँ पे इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू को ये देखेंगे जो कि Japanese maritime self defence forces conduct करेंगी योकोसुका में 6 नवंबर को, ठीक है ना भाई। उसके बाद आईएफआर मालाबार एक्सरसाइज में जो भी डेलीगेशंस आ रहे हैं उनके साथ बातचीत वगैरह होगी। कम से कम 30 कंट्रीज से डेलीगेशंस आए यहाँ पे इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू को अटेंड करने के लिए, तो उन सबके साथ बातचीत वगैरह। इंडिया की तरफ से नेवल शिप शिवालिक और कमोरता पहुंचे हैं जापान के योकोसुका में आईएफआर इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू और मालाबार एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो ये सब चीजें ओवरऑल यहाँ पे हो रही हैं, ठीक है भाई। अच्छा, चाइना के रिसर्च वेसल से केवल इंडिया को प्रॉब्लम नहीं है, जापान को भी प्रॉब्लम है। जापान की डिफेंस मिनिस्ट्री का बोलना है कि 2 नवंबर के अर्ली आवर्स में चाइना का सर्वे वेसल जापान के टेरिटोरियल वाटर्स में घुस गया। ऐसा चौथी बार हुआ है कि पीपल लिबरेशन आर्मी का कोई एक वेसल जापान के टेरिटोरियल वाटर्स में घुसा है। तो इस बात को लेके जापान एक बड़े स्केल पे स्नूपिंग कर रहा है, चाहे वो साउथ चाइना सी हो चाहे वो इंडियन ओशन हो। तो इस कंटेक्स्ट में ये जो क्वाड की ग्रुपिंग है ये बहुत रेलेवेंट हो जाती है चाइना के राइज को कंटेन करने के लिए, ठीक है भाई। 2008 से इंडियन ओशन रीजन में चाइना के शिप्स घूम रहे हैं। शुरुआत में इन्होंने इंडियन ओशन रीजन में एंट्री मारी थी गल्फ ऑफ एडन में होने वाली पायरेसी को रोकने के रिस्पेक्ट में। उसके बाद से अगर आप देखो तो चाइना ने अपने मिलिट्री बेसिस को यहाँ पे डिप्लॉय कर रखा है। बड़े स्केल पे चाइना की न्यूक्लियर अटैक सबमरीन्स घूमती रहती है इंडियन ओशन में। अगर आप देखो तो दिजीबुती ले लो, श्रीलंका ले लो, दिजीबुती में तो प्रॉपर मिलिट्री बेस है चाइना का। श्रीलंका, म्यांमार और पाकिस्तान में इंडियन ओशन रीजन में चाइना ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स बना रखे हैं। वो भले ही मिलिट्री नेवल एसेट्स वहां पे डिप्लॉय नहीं हो सकते हैं, बट कहीं ना कहीं समय आने पे इन श्रीलंका, म्यांमार और पाकिस्तान के पोर्ट्स को मिलिट्री पर्पसेस के लिए भी चाइना इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन हमारे chief of naval staff admiral Hari Kumar साहब ने यह बोला है कि इंडिया ने भी एयरक्राफ्ट सॉर्टीज और शिप्स डिप्लॉय कर रखे हैं जो कि 24 cross seven Indian Ocean region पे ध्यान रख रहे हैं, इस बात पे ध्यान रख रहे हैं कि चाइना यहाँ पे क्या एक्टिविटी कर रहा है। फिर बात करते हैं सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस की। GS paper two judiciary, redact sensitive portion, Supreme Court gives a way out of sealed cover jurisprudence. देखिए क्या है, अक्सर कर यह देखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर सरकार डॉक्यूमेंट्स को सील्ड कवर में फाइल करती है। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग केस वगैरह लेके पहुंचते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल केरला के अंदर एक टीवी चैनल था मीडिया वन टीवी चैनल। अब ये मीडिया वन टीवी चैनल जबरदस्ती कम्युनिटीज को रोकने, बांटने, लड़ाई करने, ठीक है ना, मुस्लिम यूथ को भड़काने वाले न्यूज कवरेज करता था। तो इस बात को लेके Kerala based media one TV channel के आप कह लो you know licence को, इसकी सिक्योरिटी कैंसिल को रद्द कर दिया गया on the premise of national security and public order. अब जैसे ही मीडिया वन टीवी चैनल का रजिस्ट्रेशन बंद किया गया, मीडिया वन टीवी चैनल वाले भागे भागे कहां पहुंच गए? पहुंच गए भाई सुप्रीम कोर्ट में कि सर हमारे राइट्स वायलेट किए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार से जवाब मांगा, केंद्र की सरकार ने जवाब एक सील्ड लिफाफे में सामने रख दिया। अब हुआ ये कि मीडिया वन टीवी चैनल ने जवाब मांगा और सामने सुप्रीम कोर्ट में जो जवाब गया है वो सील्ड कवर में गया है। अब सील्ड कवर में क्या लिखा है ये मीडिया वन टीवी चैनल वालों को नहीं पता है। तो मीडिया वन टीवी चैनल वाले ये बोल रहे हैं कि सरकार क्या बोल रही है वही हमें नहीं पता है, वो सील्ड कवर में लिखा हुआ है, तो हम अपना केस कैसे लड़ेंगे। और ऐसा केवल media one TV case channel वाले में नहीं हो रहा है। देखिए मीडिया वन चैनल वाले केस में एक चीज तो क्लियर थी, भड़काऊ धर्म के नाम पे भड़काऊ भाषण देते हैं, तो चीजों समझ में आ रही थी लोगों को कि यार यहाँ पे सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस तो एक बार को समझ में आ रहा है सरकार क्यों कर रही है। लेकिन बहुत सारे और केसेस में सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस हुआ है, चाहे रफाल जेट की खरीद फरोख्त हो, भीम कोरेगांव को से हो, national register for citizens Assam का केस हो, बीसीसीआई का केस हो, एंटीसिपेटरी बेल प्लिया हो union finance minister P Chidambaram, former union finance minister की। तो अब ये former union finance minister P Chidambaram और बीसीसीआई वाले केस में तो देखिए सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस की एक्चुअली में जरूरत थी नहीं। तो अब एक लिमिट से ज्यादा हर केस में ही अगर सरकार सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस करेगी तो डेफिनेटली नॉर्मली उसके ऊपर सवाल उठेंगे ही उठेंगे। और ये सवाल खुद सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने उठा दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस में डी वाई चंद्रचूड़ साहब और हिमा कोहली साहब ने केंद्र की सरकार से बोला कि यार आप हर चीज अगर सील्ड कवर के अंदर रख दोगे तो काम नहीं बनेगा। आप एक काम करो कि जो पोर्शन आपको लगता है कि नेशनल सिक्योरिटी के रिस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट है उसको आप रिडैक्ट कर दो, उसको आप सील्ड कवर में दे दो, और बाकी जो पोर्शन है, जो जर्नलिस्ट पोर्शन है, वो ओवरऑल ओपन बेसिस पे आप सुप्रीम कोर्ट में पेश करो। मतलब कि जो पर्टिकुलर पिटिशनर यहाँ पे केस फाइल कर रहा है, जैसे अभी के लिए जो डिस्कशन चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, वो Kerala based media one TV channel वाले चला रहे हैं कि भाई उनके लाइसेंस को कंटिन्यू नहीं किया है तो उनका धंधा बंद हो गया।
तो उनको कम से कम जो जनरल पोर्शन है वो तो दिखा दो, ठीक है। नेशनल सिक्योरिटी के रिस्पेक्ट से जो पोर्शन है उसको आप रिडैक्ट कर दो, उसको आप ओपनली मत प्लेस करो, उसे हमें सील्ड कवर में दे दो, बट बाकी पोर्शन तो ओपनली दिखाओ। और सुप्रीम कोर्ट के जजेस यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि अगर सरकार फिर भी इंसिस्ट करती है कि मटेरियल को कॉन्फिडेंशियल रखा जाए पिटिशनर से इन पब्लिक इंटरेस्ट, तो उस केस में इस स्पेसिफिक प्रिविलेज के लिए केंद्र की सरकार को एक एफिडेविट फाइल करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट में, और उस एफिडेविट में प्रॉपर पॉइंट के बेसिस पे केंद्र की सरकार को जस्टिफाई करना पड़ेगा कि क्यों इस केस में सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस किया जा रहा है। और अगर सुप्रीम कोर्ट के जज अलाउ कर देते हैं तो सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस किया जाएगा। मतलब कि ओवरऑल सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार को बोला कि ओवरऑल जो मैटर नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड है उसको आप रिडैक्ट कर दो, उसको भले आप ओपन में मत दिखाओ, बट बाकी डिटेल्स आप ओपन में पिटिशनर्स को दिखा दो। और उसके बाद भी अगर सरकार इंसिस्ट करती है कि नहीं हमें पूरा पूरा सील्ड कवर में दिखाना है, तो उस कंटेक्स्ट में एक स्पेसिफिक प्रिविलेज लेना पड़ेगा सरकार को from Supreme Court by filing a specific affidavit. एक स्पेसिफिक एफिडेविट सरकार सुप्रीम कोर्ट के अंदर रखेगी, सुप्रीम कोर्ट उस एफिडेविट के अंदर लिखे सरकार के रीजनिंग को सुनेगा, और अगर सुप्रीम कोर्ट को रीजनिंग सही लगती है तो सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस को यहाँ पे अलाउ किया जाएगा। सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस को रिसेंटली काफी बवाल देखा गया है। रीजन ये है कि कई बार सुप्रीम कोर्ट ने और इनफैक्ट जो लोअर कोर्ट्स हैं उन्होंने सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस को मान लिया। कई बार क्या होता है कि हुआ ये कि किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के अगेंस्ट मान लो कुछ हुआ, उसने जाके पिटीशन फाइल की कोर्ट में, कोर्ट में सरकार ने जब पिटीशन फाइल की तो सरकार ने सील्ड कवर में फाइल कर दी। अभी सील्ड कवर में क्या लिखा है ये पिटिशनर को पता नहीं है, तो जब तक पिटिशनर को पता ही नहीं है कि उसके अगेंस्ट सील्ड कवर में क्या लिखा है, वो अपने काउंटर पॉइंट्स कैसे देगा। तो बेसिकली आपका जो बेसिक फंडामेंटल राइट है टू डिफेंड योरसेल्फ वो यहाँ पे वायलेट हो रहा है। इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो एसपी वेलुमनी केस वर्डिक्ट आया था मई 2022 में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने मद्रास हाई कोर्ट को क्रिटिसाइज किया था। मद्रास हाई कोर्ट ने भी एक पर्टिकुलर रिपोर्ट को without claiming any specific privileges entertain कर दिया। मतलब सरकार ने मद्रास हाई कोर्ट में सील्ड कवर में कुछ सामान सामने रखा, तो वहाँ पे स्पेसिफिक प्रिविलेज को क्लेम किए बिना मद्रास हाई कोर्ट ने सील्ड कवर में रखे कंटेंट को एक्सेप्ट कर लिया सरकार की तरफ से। तो इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने मद्रास हाई कोर्ट को डांट लगा दी कि ऐसा नहीं हो सकता, पहले आप एक प्रॉपर एफिडेविट लीजिए सरकार से, उस एफिडेविट में सरकार के जो सबमिशन है अगर वो आपको समझ में आते हैं तो सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस को आप अलाउ करोगे। तो बेसिकली सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस में सुप्रीम कोर्ट और जो लोअर कोर्ट है वो गवर्नमेंट एजेंसीज की इंफॉर्मेशन को एक सील्ड कवर में एक्सेप्ट कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट को यह ताकत कहाँ से मिलती है? तो from rule 7 of order 13 of the Supreme Court rules and section 123 of the Indian Evidence Act 1872। तो इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट को यह ताकत मिलती है कि सील्ड कवर में वो चीजों को एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब अगर सील्ड कवर के अंदर कॉन्फिडेंशियल नेचर का कोई कोई इंफॉर्मेशन सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी गई है तो चीफ जस्टिस इस बात को डिसाइड करेगा कि हाँ भाई उसको सील्ड कवर के अंदर रखनी है या नहीं रखनी है। उस केस में चीफ जस्टिस ये भी डायरेक्ट कर सकता है कि नहीं भाई ये इंफॉर्मेशन सील्ड कवर लायक नहीं है, इसको पिटिशनर को डिस्क्लोज कर दिया जाए। ठीक है भाई। Next, GS paper 2 international relations, cash trap Pakistan to receive additional 13 billion dollar from China and Saudi Arabia. तो भैया 13 बिलियन डॉलर का एडिशनल फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पे पाकिस्तान को मिला है चाइना और सऊदी अरेबिया की तरफ से, ऐसा पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर इशाक डार साहब ने बोला। 9 बिलियन डॉलर की हेल्प लगभग चाइना से आई है, 4 बिलियन डॉलर की हेल्प लगभग सऊदी अरेबिया से आई है और उसके अलावा 20 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट्स भी आएंगी, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। चाइना ने बोला है कि जो सोवरेन लोन है 4 बिलियन डॉलर के, इनको आगे एक्सटेंड किया जाएगा, ये हम देते रहेंगे पाकिस्तान को। 3.3 बिलियन डॉलर के एक्स्ट्रा कॉमर्शियल बैंक लोन दिए जाएंगे और 1.45 बिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप दिया जाएगा। तो टोटल हेल्प चाइना की तरफ से पाकिस्तान के पास आ गई 8.75 बिलियन डॉलर, लगभग 9 बिलियन डॉलर बोल लो। ऐसा अनाउंस किया किसने? ओवरऑल दार साहब ने, ये हैं आपके पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर। ठीक है, इन्होंने ये भी बोला कि भाई प्रेसिडेंट जी जिनपिंग ने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के, सॉरी शहबाज शरीफ के साथ मीटिंग करते हुए ये भी बोला कि आप चिंता मत करो, हम आपको नीचे नहीं गिरने देंगे। मतलब चाइना यहाँ पे पाकिस्तान से इनडायरेक्टली बोला कि चिंता मत करो, तुम्हें पैसा दे दे के तुम्हें अपना गुलाम बना ही लेंगे। फिर पिछले कुछ दिनों में 200 मिलियन डॉलर के कॉमर्शियल लोन चाइना की तरफ से रिलीज होकर पाकिस्तानी बैंकों में आ भी चुके हैं। फिर चाइना यहाँ पे कुछ इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है, जैसे कि कराची से पेशावर जाने वाली जो हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट है मेन लाइन 1, इसमें चाइना 9.8 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है पाकिस्तान के अंदर। ठीक है, एक और बात है, चाइना के पावर प्रोड्यूसर्स जो ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर पावर प्लांट्स बना रहे हैं, तो उस कंटेक्स्ट में पाकिस्तान भले ही उनका पैसा पूरा नहीं कर पाए, तो पाकिस्तान ने चाइना को एक ऑप्शन दे दिया कि ठीक है भाई, चाइना के पावर प्रोड्यूसर्स जो पाकिस्तान के अंदर पावर प्लांट बना के पावर प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो उसमें चाइनीज सरकार को हम स्टेक दे देते हैं। भले हम आपसे लिया हुआ पैसा उधार हम चुका नहीं पा रहे हैं, लेकिन हम आपको यहाँ पे एक ओनरशिप का स्टेक दे देते हैं कि ठीक है भाई, चाइना ने जो भी पावर प्लांट पाकिस्तान के अंदर बनाया, उससे जो भी बिजली पैदा होगी उसको बेचेंगे, उसमें प्रॉपर स्टेक पार्टनरशिप होगी चाइना की, चाइना बेचे चाइना कमाए। मतलब ठीक है, हमने आपसे डेप्ट लिया, उधार लिया, हम उसको चुका नहीं पा रहे हैं, तो अब हम अपने उधार को इक्विटी में कन्वर्ट कर रहे हैं। फिर सऊदी अरेबिया की बात की जाए तो सऊदी अरेबिया ने बोला है कि जो पहले हम 3 बिलियन डॉलर की फाइनेंसिंग दे रहे थे उसको हम 6 बिलियन डॉलर कर देंगे। जो ऑयल फैसिलिटी थी 1.2 बिलियन डॉलर की सऊदी अरेबिया की तरफ से, इसको हम 2.4 बिलियन डॉलर कर देंगे।
तो यहाँ पे लगभग चार बिलियन डॉलर की हेल्प सऊदी अरेबिया से। उसके साथ साथ एक 10 से 12 बिलियन डॉलर का पेट्रोकेमिकल रिफाइनिंग प्रोजेक्ट ग्वादर में बनाएगा, उसको सऊदी अरेबिया फाइनेंस कर रहा है। और इस पेट्रोकेमिकल रिफाइनिंग प्रोजेक्ट में प्राइवेट ट्रांजैक्शंस होगी। मतलब पाकिस्तान ने पहले बोल दिया कि सऊदी अरेबिया वाले तुम आओ, इस पेट्रोकेमिकल कंपनी को बनाओ, हमें पैसा उधार पे दो, और सिर्फ उधार पे नहीं, तुम इसमें पार्टनरशिप भी ले सकते हो। तो कुल मिला के पाकिस्तान अपने देश के अंदर के एसेट्स को पार्टनरशिप पे बांट रहा है बाकी कंट्रीज को कि ठीक है भाई आओ इन्वेस्टमेंट करो, इसमें पार्टनरशिप लो, हम तो क्लियर है तुम्हें उधार वापस नहीं कर पा रहे हैं तो ठीक है हम तुमको स्टेक दे दे रहे हैं। मतलब पूरा ही बिका हुआ घूम रहा है यहाँ पे पाकिस्तान। फिर आगे देखा जाए तो लगभग 500 मिलियन डॉलर का उधार पाकिस्तान के पास एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से आ रहा है। वर्ल्ड बैंक से दो लोन्स आ रहे हैं 900 मिलियन डॉलर के, तो लगभग 1.4 बिलियन डॉलर की ये हेल्प आ रही है पाकिस्तान के पास। तो कुल मिला के अगर आप देखो तो चाइनीज सऊदी अरेबिया से और इंटरनेशनल लेंडिंग इंस्टीट्यूशन से पाकिस्तान के पास ठीक ठाक पैसा उधार में आ रहा है। ओके, तो ये सब बातें यहाँ पे बोली गई हैं। सातवां और आठवां क्वार्टरली रिव्यू हुआ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का पाकिस्तान के ऊपर, और इसमें यह बोला गया इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा कि पाकिस्तान को लमसम 33 से 34 बिलियन डॉलर की फंडिंग की जरूरत है। फ्लड डैमेजेस को हटा दो तो 30 थी तो 34 बिलियन डॉलर चाहिए, फ्लड डैमेजेस के लिए थोड़ा और पैसा चाहिए। ओके, अभी के लिए अगर देखो तो पाकिस्तान का जो बायलेटरल डेप्ट है वो कहीं स्टैंड करता है 27 बिलियन डॉलर्स पे चाइना के साथ। तो इस कंटेक्स्ट में देखा जाए तो पाकिस्तान की इकोनॉमी वैसे गिरी पड़ी है और ये उधार पे उधार लिए चले जा रहे हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स इस समय पर अगर आप कह लो तो 8.91 बिलियन डॉलर्स पे, टोटल रिजर्व पाकिस्तान के 14.68 बिलियन डॉलर है, ठीक है ना, चूंकि लगभग पांच दशमलव सतहत्तर बिलियन डॉलर कॉमर्शियल बैंक के पास है। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास 8.91 बिलियन डॉलर, कॉमर्शियल बैंक के पास 5.77 बिलियन डॉलर, पाकिस्तान के पास फॉरेन करेंसी केवल 14.68 बिलियन डॉलर की। फिर नेक्स्ट, चौसठ हजार लोग इंडिया में हर साल स्नेक बाइट से मरते हैं, सांप के काटने की वजह से मरते हैं। सांप के काटने को एक नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज की कैटेगरी में रखा गया है। एक पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम है ये इंडिया की, और ये सिर्फ इंडिया को अफेक्ट नहीं करती, बहुत सारी लो और मिडिल इनकम कंट्रीज को अफेक्ट करती है। देखिए, कुछ रिसर्चर्स ने, 21 कंट्रीज के रिसर्चर्स ने इनफैक्ट यहाँ पे एक स्टडी की और इस स्टडी को नेचर कम्युनिकेशन में पब्लिश किया गया। बोला गया कि पूरी दुनिया में अठहत्तर हजार छह सौ, seventy eight thousand six hundred deaths हो रही है स्नेक बाइट की वजह से, जिसमें से 64,000 से ज्यादा, 64,100 इंडिया में हो रही है। 2030 तक ये जो हमारा टारगेट था कि स्नेक बाइट की वजह से होने वाली डेथ को हम हाफ कर देंगे, इसको हम अभी के लिए पूरा नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सब लिखा हुआ है ग्लोबल बर्डन ऑफ डिजीज 2019 स्टडी में।
तो 2019 की स्टडी के हिसाब से जो एस्टिमेट किए गए थे, बोला गया था 2030 तक स्नेक बाइट को हम आधा कर देंगे, हो नहीं पा रहा है। All over deaths over the world हो रही है 78,600 ड्यू टू स्नेक बाइट, जिसमें से 64,100 तो इंडिया के अंदर ही हो रही हैं। इंडिया के अंदर अगर आप देखो तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा मौतें होती स्नेक बाइट से 16,100, मध्य प्रदेश में 5,790, राजस्थान में 5,000 से ज्यादा। फिर अगर एज स्टैंडर्डाइज डेथ रेट देखा जाए तो ये जो एज स्टैंडर्डाइज मतलब अलग-अलग एज स्टेट्स, अलग-अलग एज स्ट्रक्चर्स को स्टैंडर्डाइज कर दो और उसके बाद प्रति 1 लाख नंबर ऑफ पर्सन्स जो मर रहे हैं स्नेक बाइट की वजह से, उसके क्वांटम को अगर आप निकालो तो इंडिया के अंदर प्रति 1 लाख 4 लोगों की मौतें हो रही हैं स्नेक बाइट की वजह से। ये नंबर बहुत ज्यादा है क्योंकि ग्लोबली प्रति 1 लाख पॉइंट आठ डेथ्स हो रही हैं स्नेक बाइट की वजह से और इंडिया के अंदर ये नंबर 5 गुना है। तो जो एज स्टैंडर्डाइज डेथ रेट है स्नेक बाइट की वजह से इंडिया में, वो दुनिया का 5 गुना है। 4 पर 1 लाख है, दुनिया में पॉइंट आठ पर 1 लाख है। और यही नंबर अगर आप स्टेट वाइज देखोगे तो इंडिया में छत्तीसगढ़ में नंबर 6.5 है, उत्तर प्रदेश में 6 है और राजस्थान में 5.8 है पर 1000। इंडिया से ज्यादा केवल एक और कंट्री है जहां पे age standard death rate snake bite की वजह से ज्यादा है, वो है सोमालिया, 4.5। तो इससे पता चलता है कि इंडिया और सोमालिया के हालात कितने ज्यादा खराब हैं। India and Somalia is having a failing health system, ठीक है ना भाई। तो इस कंटेक्स्ट में ऐसा नहीं कि भारत सरकार कुछ कर नहीं रही है। Indian Council of Medical Research ने एक नेशनल सर्वे यहाँ पे लॉन्च किया स्नेक बाइट की वजह से होने वाली डेथ को एसेस करने के लिए और उसको रोकने के लिए। एक वेनमस स्नेक बाइट जब होती है तो उसके बाद एक बंदा जब हॉस्पिटल पहुंचता है तो क्या वहां पे एंटी वेनम की अवेलेबिलिटी है कि नहीं है, क्या स्नेक बाइट्स को यहाँ पे अवर्ट किया जा सकता है? क्योंकि कई बार क्या होता है कि गांव दराज के इलाकों में जब सांप काट लेते हैं तो ओवरऑल इंसान को हॉस्पिटल पहुंचाने तक देर हो जाती है और हॉस्पिटल पहुंचो तो वहां पे एंटी वेनम नहीं होता। अगर समय पे एंटी वेनम चढ़ा दिया जाए इंसान को तो वो बच जाएगा। तो ऐसे कंटेक्स्ट में हमें अपने प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम की कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेंथनिंग करनी है, ठीक है ना भाई। पूरे देश में अलग-अलग हेल्थ फैसिलिटीज में स्नेक एंटी वेनम की अवेलेबिलिटी हो, इस बात को इंश्योर करना है। 2030 तक स्नेक बाइट से रिलेटेड डेथ्स को हाफ करने का हमारा टारगेट तब पूरा हो सकता है जब इंडिया में स्नेक बाइट से होने वाली डेथ को हम बहुत हद तक रोक पाए। समझ गए भाई? तो इसीलिए स्नेक बाइट को एड्रेस करने के लिए हमें एक नेशनल स्ट्रैटेजी की जरूरत है, अपने हेल्थ सिस्टम को स्ट्रेंथन करने की जरूरत है, कम्युनिटी बेस्ड प्रोग्राम्स को स्ट्रेंथन करने की जरूरत है। ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही है। तो खासकर ये स्नेक बाइट्स रूरल पुअर को ज्यादा इफेक्ट करते हैं, तो वहां पे खासा ध्यान देने की जरूरत है। Next GS paper 2, a third of world heritage glaciers under threat warns UNESCO study. तो भैया दुनिया में एक तिहाई ग्लेशियर्स जो कि यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट पे आते हैं वो थ्रेट के अंदर है और उनका तो जाना तय है, एक स्टडी ने बोला है, यूएन बॉडी के द्वारा कंडक्ट की गई।
तो इस कंटेक्स्ट में बोला यह जा रहा है कि भले ही एक तिहाई इंडिया दुनिया के ग्लेशियर्स अंडर थ्रेट है, वो ग्लेशियर्स जो कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आते हैं, लेकिन बचे दो तिहाई को तो हम बचा सकते हैं ना। और बचे दो तिहाई को बचाने के लिए जो हमारा सबसे पहला टारगेट होना चाहिए वो ये है कि प्री इंडस्ट्रियल एरिया के रिस्पेक्ट में जो भी टेम्परेचर राइज हो रहा है उसको हम डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर ना जाने दें। और इसके लिए फिर घूम फिर के हम कहां पहुंच जाते हैं, आने वाले शर्म अल शेख इजिप्ट में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27 के ऊपर। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27 6 से 8 नवंबर 2022 इजिप्ट के शर्म अल शेख में होने वाला है। This is the 27th United Nations climate change conference. यहाँ पे दुनिया भर की कंट्रीज मिलेंगी, बैठेंगी और बातचीत करेंगी कि कैसे दुनिया भर के एमिशंस को कम किया जाए, कैसे दुनिया में जो ग्लोबल टेम्परेचर राइज है इसको रोका जाए। और इसके लिए हमें कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशंस लेवल को कम करना पड़ेगा, तभी हमारे ग्लेशियर्स बच सकते हैं। ओके भाई, तो ये सब बातें बताया जा रहा है भाई। सीओपी 17 एक क्रूशियल रोल प्ले करेगा इसके सॉल्यूशंस को ढूंढने के लिए। यूनेस्को डिटरमिन्ड है स्टेट्स को सपोर्ट करने के लिए, इस गोल को परस्यू करने के लिए। अब देखा जाए यहाँ पे तो यूनेस्को ने, यूनाइटेड नेशंस एजुकेशनल साइंटिफिक और कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने एक नया इंटरनेशनल फंड भी बनाया है ग्लेशियल मॉनिटरिंग और प्रिजर्वेशन के लिए। इस फंड से कॉम्प्रिहेंसिव रिसर्च होगी, एक्सचेंज नेटवर्क्स को प्रमोट किया जाएगा स्टेक होल्डर्स के बीच में, अर्ली वार्निंग और डिजास्टर रिस्क रिडक्शन मेजर्स को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया जाएगा। आधी ह्यूमैनिटी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मतलब डिपेंड करती है ग्लेशियर्स के ऊपर अपने डोमेस्टिक वाटर यूजेज के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, पावर के लिए। ग्लेशियर्स पिलर्स हैं बायोडाइवर्सिटी के, दुनिया भर के इकोसिस्टम्स को ये फीड करते हैं। अगर यही ग्लेशियर्स रैपिडली मेल्ट कर जाएंगे तो दुनिया में लाखों लोगों के पास वाटर स्कार्सिटी होगी, नेचुरल डिजास्टर्स जैसे कि फ्लडिंग वगैरह बढ़ेंगे, मिलियंस की तादाद में लोग डिस्प्लेस होंगे। इसलिए एक अर्जेंट नीड है कि हम ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कम करें, नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस में इन्वेस्ट करें। और इसी कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ओवरऑल ये सीओपी 27 की मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये जो ओवरऑल रिपोर्ट है वो ये बोलती है कि एक तिहाई यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वाले ग्लेशियर्स खतरे में, कम से कम बाकी दो तिहाई तो बचा लें। ठीक है, जो 50 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं उसमें ग्लेशियर्स भी आते हैं और ये ग्लेशियर्स दुनिया के 10% अर्थ के ग्लेशियराइज्ड एरिया को कवर करते हैं। बहुत सारे ग्लेशियर्स जैसे माउंट एवरेस्ट वाला, अलास्का वाला, अफ्रीका वाला, ये सब कहीं ना कहीं थ्रेट के अंदर है। ठीक है ना, इन सब से हर साल अट्ठावन बिलियन टन आइस पिघल जाती है। ये आइस इतना पानी रखती है जितना पानी पूरे फ्रांस और स्पेन की एनुअल वाटर रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकता है। और जब ये बर्फ पिघलेगी तो ये बर्फ वाटर लेवल को ओशंस में बढ़ाएगी और बहुत सारे जो लो लाइंग स्टेट्स हैं, कोस्टल स्टेट्स हैं, वो डूब भी सकते हैं।
ठीक है भाई, फिर आ जाते हैं आज के आखिरी Science & Tech के सेक्शन में। ज्यादा कुछ है नहीं, आज तीन छोटी-छोटी न्यूज हैं। एक तो चाइना के अंदर कोविड नाइनटीन के स्प्रेड को रोकने के लिए इनहेल्ड वैक्सीन का यूज बढ़ रहा है। कोविड नाइनटीन बूस्टर के तौर पर शंघाई चाइना में रहने वाले जो रेजिडेंट्स हैं वो कैंसिनो बायोलॉजिक्स द्वारा बनाई गई एक वैक्सीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस पर्टिकुलर वैक्सीन को सील्ड कप में होती है, ये ऊपर का छोटा सा हिस्सा आप तोड़ के सीधे-सीधे इस वैक्सीन को पी सकते हैं। मतलब अब यहाँ पे सिरिंज बेस्ड कोविड वैक्सीन नहीं दी जा रही है, सीधे आप इसको इनहेल कर सकते हैं। और जब आप इसको इनहेल करेंगे तो जो आपके म्यूकस मेम्ब्रेन्स है नोस और माउथ के पास, वहाँ पे अगर SARS C O V two virus enter करता है तो उसको कहीं ना कहीं ये वैक्सीन रोक देगी। फिर next, observatory Everest. Mount Everest का जो बेस कैंप है ना, जो लगभग कह लो 5050 मीटर है सी लेवल के ऊपर, वहाँ पे सबसे ऊँची वर्ल्ड की रिसर्च फैसिलिटी है। तो इस सबसे ऊँची वर्ल्ड की रिसर्च फैसिलिटी में अगर आप देखो तो फंडिंग की कमी हो रही है। तो माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पे वर्ल्ड की सबसे ऊँची रिसर्च फैसिलिटी के पास प्रॉपर फंडिंग नहीं पहुँच पा रही। और जो थोड़ा बहुत डाटा ये रिसर्च फैसिलिटी पैदा कर रही है, उस डाटा के बेसिस पे भी दुनिया भर में क्लाइमेट चेंज का क्या इंपैक्ट हो रहा है इसके बारे में हम बहुत कुछ जान सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी ग्लोबल कम्युनिटीज की इंपॉर्टेंस को नहीं समझ पा रही है और फंडिंग की कमी हो रही है। फंडिंग जल्दी से जल्दी पहुँचे इसकी कोशिश करनी चाहिए। और भैया एक 167 मिलियन ईयर्स अगो, 16 करोड़ 70 लाख साल पहले के एक रेप्टाइल का स्केलेटन यहाँ पे पाया गया है। आप कह लो कि मिडिल जुरासिक पीरियड तो था ना जो स्कॉटलैंड का, वहाँ पे एक अर्ली रेप्टाइल का एक छोटा स्केलेटन पाया गया है। और इससे हम ये समझ सकते हैं कि उस समय से लेके अब तक के जो रेप्टाइल्स का एनाटॉमिकल ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वो किस प्रकार से हुआ है। ये जो स्केलेटन पाया गया, ये स्केलेटन है बेलेर्शिया ग्रेशियलिस का, ये एक प्रिमिटिव स्क्वामेट था, ठीक है ना भाई। तो ये स्क्वामेट्स कैसे आप कह लो 240 मिलियन ईयर्स अगो से पहले इवॉल्व होके पहुँचे। ये पर्टिकुलर जो स्केलेटन है ये 167 मिलियन ईयर्स अगो का है और आज की डेट की जो लिजर्ड्स हैं उनका स्केलेटन कैसा है, तो ये पूरा का पूरा एनाटॉमिकल ट्रांसफॉर्मेशन की स्टडी होगी और उससे काफी इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स बाहर निकल के आ सकते हैं। So thank you for watching friends, यहाँ पे मैं लेक्चर खत्म करता हूँ। वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाना। Have a great day.